नमस्कार दोस्तों, PSCADDA के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं MPPSC prelims के लिए जो यूनिट 7 है उसको हम कंप्लीट कर रहे हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पोषण, आहार और पोषक तत्व, यानी कि nutrition, food and nutrients. उसमें आज हम बात करने वाले हैं protein के बारे में। पोषण क्या होता है, पोषक तत्व कितने प्रकार के होते हैं और एक पोषक तत्व carbohydrate के बारे में हमने पिछले वीडियो में यानी कि हमारी जो 8वीं क्लास थी उसमें चर्चा की। और आज हम protein के बारे में चर्चा करने वाले हैं कि protein की कमी से कौन-कौन से रोग हो सकते हैं, protein क्या कार्य करता है, protein कितने प्रकार का होता है, protein के क्या-क्या स्रोत होते हैं और protein से परीक्षा में क्या-क्या प्रश्न पूछे गए हैं और protein से क्या-क्या प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। तो सभी विषय पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले protein के बारे में कि protein है क्या, protein बनता है कैसे, किन-किन चीजों से बनता है। तो अगर हम देखें तो protein दोस्तों एक प्रकार का, अ, संयोजी ऊतक है जो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से मिलकर बनता है। और जिस पोषक तत्व के अंदर कार्बन मौजूद होता है, जिस पोषक तत्व के अंदर कार्बन उपस्थित है वो कार्बनिक पोषक तत्वों की श्रेणी में आता है। और जहां पर भी कार्बन उपस्थित होता है वो क्या करते हैं, तो वो energy देने का काम करते हैं। यानी कि protein का क्या काम है, शरीर को ऊर्जा देना। जैसे कि carbohydrate के बारे में भी हमने देखा था कि carbohydrate क्या करता है, तो वो भी ऊर्जा देता है। अब protein क्या करता है, तो protein भी हमें ऊर्जा देने का काम करता है। अब protein का सेवन कर रहे हैं भैया, बहुत सारे स्रोत इसके हैं, अधिक मात्रा में भी सेवन हो सकता है, कम मात्रा में भी सेवन हो सकता है। तो अधिकता की वजह से भी रोग हो सकते हैं और कमी की वजह से भी रोग जो है हो सकते हैं। तो अगर हम बात करें कि जैसे कि कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, इन सभी का मिश्रण क्या कहलाता है, इनसे जो पदार्थ बनता है उसको हम क्या कहते हैं, protein. और जैसे कि carbohydrate में फिक्स रहता है कि सी एच ओ का एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में संगठक रहता है, बट इसमें ऐसा फिक्स नहीं रहता। इसका रीजन है कि जो protein बने होते हैं वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के संगठक तो होते हैं, बट इनसे बनते हैं अमीनो अम्ल। क्या बनते हैं, amino acid या अमीनो अम्ल बनते हैं। और इनकी संख्या कितनी होती है, तो 20 होती है। amino acids कितने प्रकार के अगर आपसे पूछ लिया जाए तो 20 होते हैं, जिसमें से 11 जो हैं वो बाहर से यानी कि अकॉर्डिंग टू फूड, फूड के माध्यम से शरीर को देने होते हैं, और 9 जो है वो हम क्या करते हैं, शरीर के अंदर ही उनका जो है निर्माण हो जाता है। तो 11 ऐसे amino acids होते हैं जिनको बाहर से दिया जाता है और 9 ऐसे होते हैं जो शरीर के अंदर ही डेवलप हो जाते हैं। तो ये 11 जो हैं इनको हम आवश्यक अमीनो अम्ल कहते हैं और 9 जो है इनको अनावश्यक भी हम कह सकते हैं क्योंकि शरीर के अंदर ही ये बन जाते हैं।
तो अगर हम देखें कि protein जो है वो क्या है, एक जटिल संरचना होती है। Protein एक जटिल संरचना होती है, जैसे कि एक व्हाइट पेज हम ले लेते हैं, protein है। अब protein क्या है, किससे बना है, तो protein अमीनो एसिड से बना है। तो बट डायरेक्टली अमीनो एसिड से protein नहीं बनता है। Protein जब टूटता है तो पेप्टोन बनता है। Protein के टूटने पर क्या बनता है, पेप्टोन। पेप्टोन के टूटने पर क्या बनता है, अमीनो अम्ल बनता है, या अमीनो एसिड जिसको हम कहते हैं अमीनो अम्ल, ये बनता है। और अमीनो एसिड जब टूटते हैं तो किस में डिवाइड होते हैं, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में। यानी कि अगर हम देखें कि ये तो मूल तत्व हो गए, बट protein का जो मूल तत्व है वो क्या है, एमिनो एसिड्स। क्योंकि जब एमिनो एसिड बनेगा तभी पेप्टोन बनेगा और पेप्टोन बनेगा तभी protein बनेगा। आप जब protein का सेवन करते हैं तो फिर इसका ब्रेकडाउन होता है, यानी कि इसका पाचन होता है शरीर के अंदर। तो protein टूटेगा, किसमें टूटेगा, वो पेप्टोन में टूटेगा। किसमें टूटेगा, पेप्टोन में। पेप्टोन किसमें टूटेगा, एमिनो एसिड्स में टूटेगा। तो ये protein के पाचन की प्रक्रिया होती है कि पहले protein पेप्टोन में, फिर पेप्टोन एमिनो एसिड में। तो यहाँ पर हम जब खाना खाते हैं तो सबसे पहले भोजन कहाँ पर जाता है, आमाशय में जाता है। आमाशय में दो प्रो, दो एंजाइम्स होते हैं जो एक protein का पाचन करता है और एक फैट का करता है। तो एक होता है रेनिन और एक होता है पेप्सिन। तो जो पेप्सिन नाम का एंजाइम होता है वो क्या करता है, protein को पेप्टोन में बदलने का काम करता है। उसके बाद अग्नाशय ग्रंथि होती है शरीर में और वहां से तीन से चार एंजाइम्स निकलते हैं, मतलब तीन भी माने जाते हैं, चार भी माने जाते हैं। और उसमें से जो एंजाइम्स होते हैं वो पेप्टोन को फिर एमिनो एसिड में कन्वर्ट करते हैं। अब एमिनो एसिड यानी कि क्या बन रहा है शरीर के अंदर, अमोनिया बन रहा है। शरीर के अंदर क्या बन रहा है, एमिनो एसिड्स बन रहा है, यानी कि अमोनिया बन रहा है। अमोनिया ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर यूरिया में कन्वर्ट हो जाएगा। और यूरिया जो है उसको क्या करना पड़ता है, ब्लड से बाहर छान के निकालना पड़ता है। तो ब्लड से छान के निकालने का काम कौन करता है, तो वृक्क यानी कि किडनी इसको बाहर निकालती है। वृक्क या किडनी जो होती है इसको क्या करती है, ब्लड से यूरिया को बाहर निकालती है। अब ये बाहर निकाल रही, आप बहुत अधिक मात्रा में protein का सेवन करते हैं, पेप्टोन बन रहा है, पेप्टोन से एमिनो एसिड्स बन रहा है, एमिनो एसिड से अमोनिया में कन्वर्ट हो रहा है, अमोनिया फिर यूरिया में कन्वर्ट हो रहा है, यूरिया ब्लड के अंदर मिला हुआ है और ब्लड में से यूरिया को छानने का काम कौन कर रहा है, वृक्क कर रही है, किडनी कर रही है। ठीक है भैया, यहाँ तक की कहानी समझ में आई। अब अधिक मात्रा में protein का सेवन करोगे तो किडनी को जो यूरिया है वो बहुत ज्यादा मात्रा में मिलेगा, इससे किडनी के खराब होने का खतरा रहता है। यानी कि आपसे पूछा जाए कि protein की अधिकता से क्या हो जाएगा, तो protein की अधिकता से वृक्क या किडनी खराब हो जाएगी।
ये इसकी अधिकता से होने वाला रोग है। अब protein क्या करता है, कितनी ऊर्जा हमें देता है? जैसे कि मान लो कि हम एक ग्राम carbohydrate का सेवन करते हैं तो 4.2 किलो कैलोरी energy हमें मिलती है। अगर हमने एक ग्राम protein लिया तो कितनी ऊर्जा मिलेगी? तो 4.1 किलो कैलोरी ऊर्जा हमें इससे मिलती है। कितनी मिलती है protein से? एक ग्राम protein के सेवन करने से 4.1 किलो कैलोरी ऊर्जा बनती है। ये वाला प्रश्न एमपीपीएससी में पहले भी पूछा गया है, आगे भी पूछा जाएगा, तो नोट कर लेना भैया इसको। ये वाला प्रश्न पहले पूछा जा चुका है, फिर पूछेगा, फिर उस क्लास को याद कर लेना और ये जो टॉपिक है इसको नोट कर लेना अपनी नोटबुक में, और ये प्रश्न जो है पूछा जाएगा आगे की एग्जाम्स में। तो protein से चार दशमलव यानी कि carbohydrate से कम ऊर्जा दे रहा है। अब इसकी ऊर्जा का क्या यूटिलाइज करेंगे, कहां पर इसका प्रयोग किया जाता है, कहां पर ये आवश्यक होती है? तो ये जो ऊर्जा होती है, जब मतलब जो इंसान होता है, जो मनुष्य होता है, उसकी एज जीरो से लेकर फिफ्टीन इयर्स तक रहती है, यानी कि पंद्रह साल तक रहती है, और फिर फिफ्टीन से ज्यादा यानी कि पंद्रह से अधिक होती हैं। दो फेज होते हैं। तो जब पंद्रह तक रहती है, जीरो से पंद्रह तक, तो protein की आवश्यकता ज्यादा होती है, क्योंकि protein से जो ऊर्जा मिलती है वो क्या करती है, शरीर का विकास करने में सहायक होती है। यानी कि शरीर का डेवलपमेंट किसकी वजह से होता है, protein की वजह से होता है। अगर protein का सेवन नहीं करेंगे बच्चे तो शरीर का विकास नहीं होगा, बोने रह जाएंगे, उनमें कुछ रोग हो जाएंगे। और पंद्रह से अधिक के जो लोग होते हैं उसके बाद शरीर के मतलब शरीर की जो कार्यात्मक ऊर्जा होती है, यानी कि कार्य करने की जो क्षमता होती है, जिसको कार्यात्मक energy हम कहते हैं, वो हमें carbohydrate से मिल जाती है। तो बस बेसिक से protein का यानी कि जो लिमिटेड मात्रा है, संतुलित मात्रा है, उतने ही protein का सेवन करना चाहिए। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि protein का फंक्शन क्या है, protein का कार्य क्या है, तो protein का जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य है भैया वो है शरीर का विकास करना, यानी कि शरीर के अंगों का, शरीर के जो अलग अलग पार्ट्स हैं उन सभी का क्या करना है, विकास करना protein का काम होता है। ये energy देता है, पर energy किस लिए देता है, बॉडी डेवलपमेंट के लिए। तो बच्चों के लिए अधिक आवश्यक होता है, बड़े होने के बाद, वयस्क होने के बाद इसकी आवश्यकता कम हो जाती है। तो एक वयस्क मनुष्य मनुष्य में प्रतिदिन इसकी कितनी आवश्यकता होती है ये भी पूछा जा सकता है। तो होती है तीस से पचास ग्राम। कितना सेवन करो, तीस से पचास ग्राम protein का प्रतिदिन सेवन करो। ये बेसिक मात्रा होती है, संतुलित आहार माना जाता है protein. इतना अगर आप लेंगे, इससे अधिक अगर लेंगे तो फिर क्या होगा, वृक्क के खराब होने का खतरा, क्योंकि amino acids बन रहे, amino acid से अमोनिया बन रहा है, अमोनिया यूरिया में कन्वर्ट हो रहा है, यूरिया ब्लड में मिल रहा है, और ब्लड से फिर यूरिया को छानने का काम वृक्क या किडनी कर रहे हैं, इसलिए किडनी के खराब होने का खतरा है।
ठीक है, इतनी बात अपने को समझ में आई। अब हम बढ़ते हैं आगे कि ये जो protein नाम की बला है इसको खोजा किसने, ये भी प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है कि protein नाम किसने दिया, protein को खोजा किसने। तो protein के बारे में अगर हम बात करें तो इसकी खोज की थी मूलर ने। ये प्रश्न भी एग्जाम में पूछा गया, किसने खोजा था इसको? मूलर नाम का एक व्यक्ति था, उसने protein को खोजा था। नोट कर लेना इस चीज को। उसके बाद अगर हम बात करें तो इसकी संरचना की खोज किसने की थी, तो बर्जिलियस नाम का व्यक्ति जो है उसने इसको नाम भी दिया था और क्या किया था, इसकी संरचना की भी खोज की थी। अब हम और आगे बढ़ते हैं कि protein को खोज लिया भैया, protein की अधिकता होगी तो क्या होगा, protein से कितनी ऊर्जा मिलती है, उस ऊर्जा का यूटिलाइज हम कहाँ पर करते हैं, प्रतिदिन हमें कितने protein की आवश्यकता होती है। अब हम थोड़ा आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि इसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के अलावा और कोई पदार्थ होते हैं, तो हाँ भाई होते हैं। जैसे कि इसमें थोड़ी सी मात्रा में गंधक यानी कि सल्फर भी होती है, जो माइनर होती है, आंशिक मात्रा होती है, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस इनका नहीं होता। और क्या होता है, जिंक यानी कि जस्ता होता है, तांबा और फास्फोरस जो है वो भी इसमें कुछ मात्रा में मिले होते हैं। और ये क्या काम करता है, तो काम तो हमने देखा ही है कि शारीरिक वृद्धि करता है और शरीर की वृद्धि और विकास के लिए आवश्यक होता है। इसलिए बच्चों में इसकी अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है। जैसे जैसे वयस्क हो जाता है इंसान, उसके बाद शारीरिक विकास की इतनी आवश्यकता नहीं होती, इसलिए उनमें कम मात्रा में यानी कि 30 से 50 ग्राम डेली अगर protein का सेवन किया जा रहा है तो संतुलित मात्रा है और जैविक क्रियाओं के लिए आवश्यक होता है। तो जैविक क्रियाएं वयस्क में भी होती है, तो वहां में इसकी आवश्यकता होती है। अब हम बात करते हैं कि जो protein है वो बन रहे हैं एमिनो एसिड से। तो एमिनो एसिड से बनते हैं, कुछ protein ऐसे होते हैं जिनमें एमिनो एसिड्स के अलावा कुछ और भी चीजें होती हैं। कुछ protein ऐसे होते हैं जो इनसे ए, मतलब जो protein होते हैं उसी से फिर protein बन जाते हैं। तो इस बेसिस पर यानी कि रासायनिक संरचना के आधार पर इनको तीन अलग-अलग प्रकार में क्या किया गया है, विभाजित किया गया है। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि जो protein है वो एमिनो एसिड से बनते हैं और इनकी संख्या क्या होती है, 20 होती है। अगर कोई protein बना और इन्हीं 20 में से 2, 4, 5 जितने भी एमिनो एसिड्स हैं वो मिलकर किसी protein को बना रहे हैं और किसी protein को मिलकर बना रहे हैं, उसमें बाहर का कुछ भी नहीं मिला है, केवल और केवल क्या मिला हुआ है, उसमें एमिनो एसिड्स मिला हुआ है। जैसे कि मान लो कि ये एक एमिनो एसिड से, ये दूसरा एमिनो एसिड से, तीसरा एमिनो एसिड से, चौथा एमिनो एसिड से, तो इन चारों ने मिलकर एक ग्रुप बनाया और इससे क्या बन गया, पेप्टोन और protein बन गया। पहले पेप्टोन बना, फिर क्या बन गया, protein बन गया। तो ये जो protein बना इसको हम क्या कहेंगे, सिंपल protein है, सरल protein है। किससे बना है, केवल एमिनो एसिड से बना है। अब कौन सा protein ऐसा होता है जिसके अंदर दूसरी चीजें नहीं होती हैं, तो उदाहरण के तौर पर अगर मैं बताऊं आपको तो ग्लूटिन नाम का protein होता है जो सरल protein होता है।
एल्बुनिम, एल्बुमिन नाम का एक protein होता है, वो भी सरल protein होता है। उसके बाद केसिन नाम का protein होता है, वो भी सरल protein होता है। एस्टेटिन नाम का protein होता है या एस्टोटिन नाम का protein होता है, वो भी सरल protein होता है। इनके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं कि ये कहाँ पर पाए जाते हैं, कौन से पदार्थ में होते हैं। बट एग्जाम्पल मैं अभी यहाँ पर दे रहा हूँ और समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि सरल protein क्या है। तो जो protein केवल amino acids के द्वारा बने होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, सिंपल protein, सरल protein के नाम से जानते हैं। उसके बाद क्या होता है, कुछ protein ऐसे होते हैं जो कंबाइन होते हैं, संयुक्त होते हैं। संयुक्त protein का मतलब क्या होता है कि कुछ ऐसे protein होते हैं जिसमें एक, दो, तीन amino acids हैं और इनके साथ में कुछ और पदार्थ भी, कुछ अन्य तत्व जैसे आयरन जुड़ गया, ठीक है, कॉपर जुड़ गया, तो कुछ अन्य तत्व इनके साथ जुड़ गए। अब हो क्या रहा है कि कॉपर, आयरन ऐसी चीजें जुड़ रही है, कोई अन्य तत्व इनके साथ जुड़ रहा है और वो protein बन रहा है, तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको संयुक्त protein कहेंगे, क्योंकि amino acids के साथ साथ में दूसरी चीजें भी इसके साथ मिली हुई है। फॉर एग्जाम्पल हीमोग्लोबिन नाम का एक protein होता है और आपने सुना होगा, आपने पढ़ा होगा कि हीमोग्लोबिन के अंदर आयरन पाया जाता है, आयरन उसका मूल तत्व है। हीमोग्लोबिन protein है फिर भी उसके अंदर आयरन है, जबकि हम कह रहे हैं कि protein कैसे बनते हैं, amino acid से बनते हैं, और amino acid में आयरन नहीं होता, क्या होता है, सी एच एन और ओ होता है, ठीक है, यही देखा हमने। तो आयरन कहाँ है इसके अंदर? अगर आयरन है तो इसका मतलब दूसरी चीजें भी protein के अंदर होती है, जैसे कि हमने दूसरी लाइन पढ़ी थी कि कुछ मात्रा में गंधक हो सकती है, जस्ता हो सकता है, तो वो जो कुछ मात्रा होती है उसमें अगर आयरन हुआ तो वो क्या बन जाएगा, हीमोग्लोबिन बन गया। तो ऐसे protein को हम क्या कहेंगे, संयुक्त protein कहेंगे। इस प्रकार का जो protein बन रहा है उसको हम संयुक्त protein, यानी कि दूसरा पदार्थ कोई भी ऐड हो गया। फिर एक होता है व्युत्पन्न protein, कि या तो सरल protein है अपने पास या संयुक्त protein है। अगर वो किसी क्रिया से गुजरने के बाद अपने आप को चेंज कर लेता है तो उसको हम कहते हैं व्युत्पन्न protein, है ना। या तो सरल है या संयुक्त protein है और वो टूट चुका है, किसी के साथ क्रिया कर गया है और उसके बाद नया protein बन गया है। जैसे कि एक protein का नाम आपने सुना होगा, थ्रोम्बिन नाम का एक protein होता है और प्रोथ्रोम्बिन नाम का एक protein होता है। तो ये जब आपस में क्रिया करते हैं या इनका विघटन होता है तो फाइब्रिनोजन नाम का एक protein बनता है। ये कहां पर बनता है भैया? तो जब हमें चोट लगती है तो रक्त का थक्का बनता है। तो रक्त का थक्का जब बनता है तो जो हमारा प्लाज्मा होता है उसके अंदर थ्रोम्बिन और प्रोथ्रोम्बिन नाम के protein होते हैं और वो कन्वर्ट होके फाइब्रिनोजन बनाते हैं। और ये फाइब्रिनोजन क्या बनाते हैं, एक जाल बनाती है, उस जाल में आरबीसी फंस जाती है और उसके बाद रक्त का थक्का बनता है। तो थ्रोम्बिन से फाइब्रिनोजन बना। अब थ्रोम्बिन क्या था, तो ये भी एक प्रकार का संयुक्त protein है। तो इससे फाइब्रिनोजन बन रहा है, यानी कि ये किस प्रकार का protein होगा, व्युत्पन्न, यानी कि किसी के द्वारा जो है बन रहा है, बनाया गया, व्युत्पन्न किया जा रहा है।
ठीक है, आ रहा है समझ में? तो ये क्या हो रहा है, तीन प्रकार के यानी कि रासायनिक गठन के आधार पर protein को या रासायनिक संरचना के आधार पर हम तीन अलग अलग प्रकार में इनको विभाजित कर सकते हैं, सरल, संयुक्त और व्युत्पन्न protein के रूप में। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि इतनी चीजें जो है आपको समझ में आ गई होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दो, कुछ नहीं जाता आपका। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। उसके बाद दोस्तों ऐसी क्लासेस यानी कि आप अपनी एमपीपीएससी प्रीलिम्स के लिए पूरी यूनिट सेवन जो है उसकी सारी क्लासेस देखना चाहते हैं तो इस प्लेलिस्ट में जहां पर आप ये वीडियो देख रहे हैं इसकी पूरी प्लेलिस्ट है यूनिट सेवन की PSCADDA के यूट्यूब चैनल पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप एमपीपीएससी की कंप्लीट प्रिपरेशन जो है बिल्कुल फ्री में करना चाहते हैं, कोई पैसा नहीं देना है, कोई रजिस्ट्रेशन चार्ज नहीं है, कोई मंथली चार्जेस नहीं है, कोई टैक्स नहीं देना, कुछ भी नहीं देना, बिल्कुल फ्री में। केवल एक ऐप डाउनलोड करनी है जिसका नाम है PSCADDA, अपने मोबाइल नंबर से रजिस्ट्रेशन करना है और शुरू हो जाओ तैयारी करने के लिए। कंटेंट भी मिलेगा, वीडियो कोर्सेज भी मिलेंगे। उसके साथ साथ अगर हम देखें तो वहां पर बहुत सारी चीजें जैसे एमपीपीएससी से रिलेटेड सारे notification, previous year paper, topper कैसे लिखते हैं, टॉपर की बुकलेट, उसके अलावा टेस्ट सीरीज, डेली डोज, ऐसी सारी चीजें वहां पर आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगी। तो इस वीडियो के देखने के बाद आप प्ले स्टोर पर जाना, PSCADDA सर्च करना, आपको जो सबसे पहले नंबर पर ऐप दिखेगी उसको आपको क्या कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद एमपीपीएससी की प्रिपरेशन में आपके चार चांद लग जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं हम आगे की चीजें। अब हम देखते हैं कि protein जो है भौतिक संरचना के आधार पर या फिजिकल कंडीशन के आधार पर कितने प्रकार का होता है। तो अकॉर्डिंग टू फिजिकल कंडीशन अगर हम देखें तो protein को लगभग तीन प्रकार में यहाँ पर भी डिवाइड किया है। एक होता है झिल्लीदार protein, एक होता है गोलाकार protein और एक होता है तंतुमय protein. ये किस बेसिस पर है कि protein की फिजिकल कंडीशन क्या है, वो झिल्ली के आकार का है, वो गोल आकार का है या वो तंतु के यानी कि फाइबर के आकार का है। तो किस आकार का है, फिजिकल कंडीशन कैसी है, उस बेसिस पर क्या होता है कि protein को अलग-अलग प्रकार में डिवाइड किया गया। अब हम सबसे पहले बात करते हैं तंतुमय protein के बारे में कि फाइब्रिनोस protein जो होता है यानी कि फाइबर के आकार के जो तंतु जैसे protein होते हैं वो क्या होते हैं, कहां पर होते हैं। ठीक है, तंतुमय protein की अगर हम बात करें तो ऐसे protein जिनकी संरचना जिनकी संरचना धागेनुमा होती है। कैसी संरचना होती है? धागेनुमा। धागेनुमा का मतलब क्या है कि छोटे छोटे धागे जो होते हैं उनके आकार का ऐसा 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 protein जो है, जैसे कि स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है धा, धागे जैसा, तो इस आकार के अगर protein है तो उनको हम क्या कहेंगे, उनको हम तंतुमय protein कहेंगे। अब होते कहां पर हैं, हमें कैसे दिखेंगे, हम कैसे याद करें कि तंतुमय protein है, धागेनुमा है, तो जहां पर जोड़ होती है, जोड़, जोड़ का मतलब कि या तो हड्डी से हड्डी जुड़ रही है, हड्डी से मसल्स जुड़ रही है, हड्डियों के अंदर, मसल्स के अंदर, उनके अंदर जो protein पाए जाते हैं उनको हम कहते हैं तंतुमय protein. जैसे कि एक नाम आपने सुना होगा टेंडन, एक नाम आपने सुना होगा लिगामेंट, नहीं सुना है तो सुन लो। ये क्या होते हैं? जोड़ होती हैं। ये क्या होते हैं? जोड़ होती हैं। टेंडन, टेंडन का मतलब क्या होता है कि जहां पर अस्थि से मसल्स यानी कि जो हड्डी है वो मांसपेशी से जुड़ी होती है। अस्थि से मांसपेशी जब जुड़ी होती है तो फिक्स वहां पर जोड़ने का काम जो करता है वो कौन करता है? टेंडन जोड़ता है। अब टेंडन क्या है? तो टेंडन के अंदर क्या होते हैं? एक संरचना है, इसके अंदर क्या होते हैं? protein होते हैं। और इसके अंदर जो protein होते हैं वो कौन से होते हैं? तंतुमय protein होते हैं, धागेनुमा protein होते हैं, है ना, फाइबर के आकार के, जो इनको जोड़ने का काम करते हैं, क्योंकि कनेक्ट करने के लिए धागों की आवश्यकता होती है। एक होता है लिगामेंट, ये क्या करता है? तो ये अस्थि से अस्थि को जोड़ता है। जैसे कि दो हड्डियां आपस में जुड़ी हुई हैं, एक दूसरे से अलग नहीं होती हैं, तो अलग अलग प्रकार की जोड़ होती हैं, फिक्स भी होती हैं, कुछ मोमेंट वाली जोड़ भी होती है, कुछ आ, मतलब सॉकेट प्रकार की जोड़ भी होती है, अलग अलग टाइप की हड्डी से हड्डी की जोड़ होती है। तो वहां पर जोड़ करने का, उसको जोड़े रखने का काम जो करता है वो लिगामेंट करता है। और लिगामेंट के अंदर भी कौन सा protein पाया जाता है? तो तंतुमय protein पाया जाता है। अब कुछ प्रश्न यहाँ से, ये दोनों तो प्रश्न पूछे ही जाते हैं, एमपीपीएससी में कई बार पूछे गए, आगे भी पूछे जाएंगे कि टेंडन क्या करता है, लिगामेंट क्या करता है, दोनों किस प्रकार के protein के उदाहरण है। उसके अलावा कुछ और प्रश्न हमसे पूछे जाते हैं, जैसे कि एक प्रश्न हमसे पूछा जाता है कि केसिन protein, किससे पूछा जाता है? केसिन protein से पूछा जाता है। सॉरी केसिन नहीं, इसको हम आ, केरेटिन protein बोलते हैं। केरेटिन protein, केसिन तो दूध के अंदर होता है, केरेटिन protein. तो केरेटिन protein भी एक प्रकार से तंतुमय protein का उदाहरण है। ये कहां पर पाया जाता है? तो इसके दो प्रकार होते हैं, एक अल्फा और एक बीटा केरेटिन, है ना, या क्रेटिन भी इसको कहते हैं, केरेटिन भी कहते हैं। ये कहां पर होता है? तो जो अल्फा प्रकार का होता है वो मकड़ी के जाले में होता है, मकड़ी का जाला, वो भी एक प्रकार से आ, या मकड़ी का जो जाल है वो एक प्रकार से धागेनुमा संरचना ही होती है। तो उसमें कौन सा protein होता है? केरेटिन protein होता है। और कौन सा वाला? तंतुमय protein का एक प्रकार है। फिर बीटा जो होता है वो कहाँ पर होता है? नाखून में होता है। हमारे जो नाखून, ये पूछा जाता है कि नाखून में कौन सा protein होता है, तो केरेटिन protein या क्रेटिन protein भी इसको कहते हैं। नाखून में जो बाल होते हैं उनमें, जानवरों के खूर, खूर यानी कि उनके पैर के वहां पर जो कठोर संरचना होती है नाखून जैसी, उनको खूर कहते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें तो जानवरों के जो सींग होते हैं, इन सभी में कौन सा protein पाया जाता है? तो इनमें केरेटिन protein या क्रेटिन protein जो है पाया जाता है। उसके बाद इसका एक और एग्जाम्पल है मायोसिन protein.
और ये कहाँ पर पाया जाता है? मायोसिन, तो ये मसल्स यानी कि मांसपेशियों के अंदर पाया जाता है और जो मांसपेशियां होती हैं उनके संकुचन यानी कि मांसपेशियां सिकुड़ जाती हैं, वो किसकी वजह से सिकुड़ती है? तो वो मायोसिन protein की वजह से सिकुड़ती है। और ये भी किसका एग्जाम्पल है? एक प्रकार से तंतुमय protein का एग्जाम्पल है। उसके बाद और कौन सा protein होता है? तो यहाँ पर एक एस्टोटिन protein होता है और एस्टोटिन protein क्या करता है? तो ये उत्तकों के निर्माण में सहायक होता है। जो उत्तक होते हैं उनके निर्माण में सहायक होता है। उत्तक क्या होते हैं? तो जब कोशिकाएं आपस में मिलती हैं और जिस संरचना का निर्माण करती है उसको कहते हैं टिश्यू, उत्तक। तो एस्टोटिन नाम का protein क्या करता है कि जो टिश्यूज होते हैं, जो उत्तक होते हैं, उनके निर्माण में सहायक होती हैं। अगर आपने अभी तक इसका स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो ले लो भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार यहाँ से प्रश्न बनते हैं और आगे भी बनने की संभावना पूरी पूरी है। चलिए उसके बाद हम आगे की बात करते हैं कि ये तो तंतुमय protein हो गया, दो और प्रकार हैं। कौन कौन से? एक गोलाकार protein है, एक झिल्लीदार protein है। तो गोलाकार की अगर हम बात करें तो ऐसे protein जो परिवहन का काम करते हैं। परिवहन किसका? जैसे कि गैसों का परिवहन करते हैं, गैसों का परिवहन। तो गैसों का परिवहन तो कौन करता है? ब्लड करता है। तो ऐसे protein जो ब्लड में घुले होते हैं, गोल आकार के होते हैं, उनको हम गोलाकार protein कहते हैं। तो जितने भी protein ब्लड के अंदर होते हैं, रक्त के अंदर होते हैं, वो सारे गोलाकार protein है, उनका आकार गोल होता है। तो जैसे कि हीमोग्लोबिन है, थ्रोम्बिन है, प्रोथ्रोम्बिन है, फाइब्रिनोजन है, तो ये सारे protein गोल आकार के और सारे कहाँ पर पाए जाते हैं? रक्त के अंदर। हीमोग्लोबिन से प्रश्न आता है कि इसका मुख्य स्रोत क्या है? तो आयरन। आयरन की कमी हो जाएगी, हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी, हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी तो क्या हो जाएगा कि जो एनीमिया रोग है वो हो जाएगा। ये किसका परिवहन करता है? तो मुख्य रूप से ऑक्सीजन का परिवहन करने का काम करता है हीमोग्लोबिन। थ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन ये तीनों भी ब्लड के अंदर ही पाए जाते हैं और ये रक्त का थक्का बनाने में यानी कि जो ब्लड क्लोट होता है उसको बनाने का काम करते हैं। उसके बाद एक और protein होता है दोस्तों, झिल्लीदार protein, मेम्ब्रेन protein, जो कोशिका से संबंधित होता है। किससे संबंधित होता है? कोशिका, क्योंकि कोशिका के अंदर ही कोशिका झिल्ली पाई जाती है और उससे संबंधित जो protein होता है उसको कहते हैं झिल्लीदार protein. तो एक होता है हिस्टोन protein. हिस्टोन protein क्या करता है? तो जो कोशिकाएं होती हैं उनके विभाजन में सहायक होता है। हिस्टोन protein कहाँ पर सहायक होता है? तो कोशिका विभाजन में, उनके निर्माण में ये protein जो है सहायक होता है। एक होता है ऑक्सीटोसिन रिसेप्टर protein. ऑक्सीटोसिन नाम का एक हार्मोन होता है दोस्तों, जो दूध के स्त्रावण में सहायक होता है। तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन को बनाने के लिए एक protein होता है जिसको ऑक्सीटोसिन रिसेप्टर protein कहते हैं, जो दुग्ध ग्रंथियों के आसपास यानी कि स्तनों में पाया जाता है। इस प्रकार का protein स्तनों की जो कोशिकाएं होती हैं उनमें, तो ये दूध स्त्रावण के लिए आवश्यक होता है। और एक होता है ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर protein.
तो ग्लूकोज के ट्रांसपोर्टेशन के लिए, यानी कि ग्लूकोज को शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए जो protein आवश्यक होता है उसको कहते हैं ग्लूकोज रिसेप्टर protein. तो ये तीनों किस प्रकार के protein हैं? तो ये झिल्लीदार protein के उदाहरण हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि ये तो हमने प्रकार देख लिए protein के, मतलब जो फंक्शन है, मैजिक की खोज किसने की थी, किस प्रकार से बना होता है, कौन कौन सी चीजें इसके अंदर होती हैं, अधिकता से क्या हो जाता है। अब हम देखते हैं कि हमें मिलता है कैसे, किन किन चीजों के माध्यम से मिलता है। तो आपसे पूछा जाता है कि protein का सबसे अच्छा स्रोत क्या है, तो सबसे अच्छा स्रोत होता है सोयाबीन। सोयाबीन के अंदर तिरालीस दशमलव दो प्रतिशत क्या पाया जाता है, तो protein पाया जाता है। सोयाबीन और मशरूम जो है सबसे अच्छे स्रोत हैं किसके, protein के। उसके बाद जितनी भी दालें होती हैं वो भी एक अच्छा स्रोत होती हैं। मूंगफली, काजू, बादाम ये भी अच्छा स्रोत हैं। उसके अलावा दूध से, अंडे से, इन सारी चीजों से, मांस से, इनसे क्या किया जा सकता है, protein की प्राप्ति की जा सकती है। तो आपसे पूछा जाता है कि किस पदार्थ के अंदर कौन सा protein होता है, तो आपसे पूछ लेगा गेहूं में कौन सा protein है, क्या पूछ लेगा, गेहूं में कौन सा protein पाया जाता है, तो गेहूं में भैया ग्लूटिन नाम का protein पाया जाता है, ठीक है। और आपसे पूछ लेगा अंडे में कौन सा protein पाया जाता है, भैया बताओ, अंडे में एल्बुमिन नाम का protein पाया जाता है। नोट कर लेना है इसको, एल्बुमिन नाम का protein, या स्क्रीनशॉट ले लेना इस स्क्रीन की, ताकि आप लोग जो है इसको बाद में भी पढ़ सको। और कौन सा protein होता है अंडे के अलावा, और कौन से पदार्थ में होता है, तो जितने भी दालें हैं या सोयाबीन है, सोयाबीन भी दाल वर्ग के अंदर या तिलहन के अंतर्गत आता है, तो इनमें कौन सा protein होता है, तो इनमें होता है प्रोलीमिन्स नाम का protein. कौन सा protein होता है, दालों में और सोयाबीन में प्रोलीमिन्स नाम का protein होता है। और दूध जो होता है उसमें कौन सा protein होता है, तो दूध में ले केसिन, कौन सा होता है, केसिन, दूध में केसिन नाम का protein होता है। उसके अलावा एक कीवी फल होता है, तो कीवी फल में कौन सा protein होता है, तो इसमें एस्टोटिन नाम का protein होता है, ठीक है। उसके बाद रक्त के अंदर जो प्लाज्मा होता है उसमें कौन सा protein होता है, तो उसमें थ्रोम्बिन और प्रोथ्रोम्बिन protein. ये एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं और पूछे जाने की संभावना है। फाइब्रिनोजन, थ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन ये सब कहां पर पाए जाते हैं, प्लाज्मा में पाए जाते हैं। आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स या खून में कौन सा protein होता है, तो यहाँ पर हीमोग्लोबिन protein होता है। इसमें कौन सा होता है, हीमोग्लोबिन नाम का protein होता है। अभी तक इस स्क्रीन का अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो जल्दी से ले लो, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें मैंने लिखी है इसके ऊपर। उसके बाद हम बात करते हैं कि इससे हमें लाभ क्या है।
protein का सेवन कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्या क्या इसके फंक्शनलिटीज हैं, क्या क्या लाभ हैं। तो दोस्तों इसके बहुत सारे लाभ हैं, बट सबसे महत्वपूर्ण लाभ इसका है ये शरीर का विकास करता है। और छोटे बच्चों के लिए तो ये जीवन दान है। अगर छोटे बच्चे में protein की कमी हुई तो उसके शरीर का विकास नहीं हो सकता। तो सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है, शरीर के विकास के लिए आवश्यक होता है। और शरीर के विकास के लिए जिस ऊर्जा की आवश्यकता होती है वो कहाँ से मिलती है, तो protein से मिलती है। जितने भी लोग जिम जाते हैं उनको protein का सेवन क्यों करवाया जाता है, protein क्यों दिया जाता है, उसका रीजन भी यही है कि protein से ही शरीर का विकास होगा। जब आप कार्य करते हैं, कार्य प्रणाली सुधारते हैं, अपनी दो दो घंटे मेहनत कर रहे हैं जिम में, क्यों कर रहे हैं, शरीर को डेवलप करने के लिए। शरीर को डेवलप करने के लिए protein की आवश्यकता होती है, इसलिए protein के जो बॉक्स होते हैं, protein के जो स्रोत होते हैं, वो आप लोगों को दिए जाते हैं कि protein का सेवन करो, शरीर का विकास होगा। ठीक है, तो ये क्या क्या और करता है, तो शरीर की कार्य प्रणाली को दुरुस्त करता है, भूख को भी नियंत्रित करता है, तनाव को भी कम करता है, मांसपेशियों को मजबूत करता है, ऊतकों की मरम्मत करता है, वजन कम करने में भी सहायक होता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है इससे बढ़ती है, बालों और त्वचा को स्वस्थ और चमकदार बनाने का भी काम करता है। तो ये सारे इसके बेसिक से लाभ हैं, बट सबसे महत्वपूर्ण लाभ या सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है इसका, शरीर का विकास है। उसके बाद हम बात करते हैं कि इसकी कमी से कौन कौन से रोग हो जाते हैं। इसकी अधिकता से दोस्तों हमने देख लिया कि वृक्क खराब हो जाता है, किडनी खराब हो जाती है या गुर्दे खराब हो जाते हैं। अधिकता से क्या हो गया, वृक्क, गुर्दे या किडनी, तीनों एक ही चीज होती है, अलग अलग नहीं होती है। तीनों मतलब क्या हो जाते हैं, ये खराब हो जाते हैं। और अगर कमी हो गई तो क्या होगा, तो जब बच्चे में कमी हो जाती है, बच्चों में अगर protein की कमी हो गई तो मरास्मस नाम का रोग हो जाएगा। और अगर वयस्क में protein की कमी हो गई तो क्वाशियोरकर नाम का रोग जो है हो जाएगा। क्या होता है महारास्मस, क्या होता है क्वाशियोरकर रोग? तो दोस्तों बच्चों में और वयस्क में सेम लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे बच्चों के शरीर का विकास नहीं होना, दुबला पतला हो जाना, और जहां पर हाथ लगाओ वहां पर, जैसे त्वचा पर हाथ लगा रहे हो तो वहां पर गड्ढा बन गया। तो ऐसे सारे लक्षण जब देखने को मिलते हैं तो उसको मरास्मस रोग कहते हैं। कुपोषण एक प्रकार से हम कह सकते हैं मरास्मस रोग, यानी कि बच्चा कुपोषित है, शरीर में मांस ही नहीं है बिल्कुल भी, शरीर का विकास नहीं हुआ है, तो उसको कौन सा रोग हो गया, मरास्मस रोग हो गया। वयस्क में भी ऐसे ही रोग होते हैं, जैसे त्वचा पर हाथ लगाने पर गड्ढा पड़ जाता है, शरीर बहुत दुबला पतला होता है, शरीर जो है उसकी कार्य क्षमता बहुत कम होती है, तो उस रोग को हम क्या कहते हैं, क्वाशियोरकर रोग कहते हैं। तो ये दोनों किसकी वजह से होते हैं, protein की कमी से, अधिकता से किडनी खराब। तो दोस्तों आज की क्लास में हमने protein की जीरो से लेकर सौ तक, यानी कि ए टू जेड जितनी भी चीजें थी उनको देखने की कोशिश की है, उनके बारे में जानने की कोशिश की है। हालांकि फिर भी कुछ चीजें जो है रह जाती हैं, बट 99% चीजें हमने protein के बारे में कवर कर ली हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो जो है आपको कैसा लगा, ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक करें और कमेंट करके बताएं कि क्यों अच्छा नहीं लगा और क्यों अच्छा लगा। उसके बाद दोस्तों अभी तक आपने PSCADDA के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। और MPPSC की कंप्लीट प्रिपरेशन अगर आपको करनी है तो PSCADDA नाम का जो ऐप है उसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। एक बार जब आप डाउनलोड करोगे तब आपको पता चलेगा कि इसके अंदर इतनी चीज़ें वो भी बिल्कुल फ्री में, जैसे कि सारे कोर्सेज, सारी टेस्ट सीरीज, प्रीलिम्स के लिए अलग, मेंस के लिए अलग, और उसके अलावा MPPSC से रिलेटेड जितने भी जानकारी हैं, जितने भी नोटिफिकेशन हैं, जितने भी अलग अलग टॉपर्स की बुकलेट्स हैं, सारी चीज़ें आपको एक ही स्थान पे मिल जाएगी। यानी कि कंप्लीट प्रिपरेशन अगर करनी है तो PSCADDA तो डाउनलोड करना ही पड़ेगा भाई। चलिए आज का वीडियो आप सभी ने लास्ट तक देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. Quality means PSCADDA.